अभी आपको मैं दिख्षा दूंगा और यहां आग्या चक्रप है शिव का तीसरे नेतर है आँख बंद करें मुझे यहां देखना यह अंदर खुलता है इसमें आपको बहुतर हजार नाड़ियां देखेगी वो कुंडलने उपर उठती हुए दिखेगी यह क्रियात्म की हो गए इसमें खंडन मंडन नहीं होता है मेरे गुर्देव ने इस सरी रूपी गरंद को पढ़ना सिखाए और यह आप सब के पास है इसका अंतिमक्षर आप पढ़ लोगे उसी का नाम मोक्ष है साल्वेशन बारती योग जो है वो मनिशे के उच्चतम विकास तक पहुंचाने की क्रियात्मक भी दिवताता है नियम आसन प्रणयाम परत्यार धर्ना ध्यान और समाधिया उसमाधिस दुए बिना आप प्रकृतिका पूर्ण रहे नहीं मालब करसोग। इसमें कई तरह की मुद्राइं होती है एक को ती खेच्री मुद्रा खेच्री मुद्रा उसमें क्या होता है जीव पीछे खिषती है और सक्तों के उपर तालू में एक पर्टिकुलर पॉइंट को दबाती है वहां से एक रश्ट पकता है हमारी योगियों ने उसको अमरत का है गोर्गनाजी नका है दगर मंडल में उन्दा कुआ ताल अमरत का वासा सुग्रा होए बरबर पीवे निगर जाय प्यासा अवतारवाद के सिद्धान्त के अनुसार उगन कुष्ण नका है यदा यदा ही धर्मश्य गलानीर बहुति बारत है अवित्तानम धर्मश्य तदात्मानम स्टिजा महिम परित्रानाय सादुनाम विना साथ दुष्कृताम धर्म संस्तावनारता संबवामी योगे योगे तो इस प्रकार कृष्ण नोमे उतार थे अब कल क्यों हो गया देखे अब मेरी तस्वीर से योगोने लग गया USA में बहुत और थे अब इमेल का सिस्टम ऐसा हो गया कि आप अपने घर बेटे कहीं मैसेज कर सकते हो तो सेक्ड़ों इसाई महिले हैं महिला है अमेरिका में ध्यान कर रही है और उनको योग हो रहा है ग्रियात्मा को योग हो रहा है और मेरी तश्वीर से योगोने लग गया तो ये तो वेबसाइट पर है दुनिया देखिया की तो इस प्रकार मेरे जीवन का उद्देश है पार्तिय दर्शन को विश्व दर्शन बनाना जहान की स्थित में साथक अनलिमिटेड पास्ष्प्योत्र को देखता सुन पाए जो गटनाएं गटगी वो तो गटगी अभी आगे क्या होना है आप द्द्देशन की स्थिति में अनलिमिटेड फ्यूटर को देखेंगे और आज ही देखेंगे समझें समझें मैं साल की बात करके चला जाओं तो क्या सबुत आओं या नहीं होंगो मैं कहता हूँ आज ही परिवर्ट नाएगा आप में पर मैं कुछ नहीं दूँगा आप भाई बर्थ पूर्ण हो आप नहीं जानते हो आप क्या हो आप आत्मा हो जो अजर अमर है अब इस परकार फ्योचर को देख लोगे तो गड़ा होगा अब इसमें क्यों गिरोगे ठोकर क्यों लगेगे तब एक क्रियात्मा क्यों हो गए ये जीवन के उच्छतम विकास को का रास्ता दिखाता है क्रियात्मा के डंग से आप कुपन्द करके यहां देखोगे आपको बहतर जार नाडियां देखेगी समझें समझें और वो कुंडले नहीं ऊपर उठती होई देखेगी उसको मदर ओफ यूनिवर्स का है हमारे दरम में अब इज्ञान परिशान है यह बाठी के वो कहते हैं कि कोई दवाई के बिना बार से कोई मेटर को नहीं डालोगे तो ठीक नहीं हो सकते और मैंने किवल राधा और कृष्ण के मंतर से ठीक कर दिया एड से कैसी चीज है अच्चाई भी पोजिटिव होने के बाद मैं आज तक विश्व में आद्मी नहीं बचा और वो कुंडलनी योग करवाएगी वो सारे सिस्टम्स उनको स्ट्रमलेट करेगी टॉन अफ करेगी और जर्म से जो सिस्टम जितने ताकतवार थे उन सब को उसी इस्तिति मिला देगी कि वो कुंडलनी जाकर तो करके योग होता है तो यह एड्स खतम होती है कैंसर तो खतम होता है स्टार्टिक में खतम होता है मेरे पास अमेरिका से आये थे आई के किम और बिलियम किम दो वो उनको रिलप्स के अपसन था अगर मेरी तस्वीर को नैशनल लेवल पे हाइलेट कर दे एलेक्रोनिक मीडिया से प्रिंट मीडिया की बाद तो समझे नहीं आईगी अब जो कुछ कह रहा हूँ आपको जचे नहीं जचे मगर जब योग करवा हूँगा कैसम एक उत्थाफन सिद्धी होती है मेरे बहुत सिचे जचे जो है यह प्लेन में सीर शाषन कर लेते हैं सिधे खड़े रहते हैं हाथ गंटे थक बहुत सिचे है और खेचरी लगेगी उसको हमारे गॉरुपनाज जी ने कहा है उस्सी रष्ट पकता है वो अमरत है अमरत है तो बाद दूसरा जनम क्यों होगा यह जनम तो ले लिया तो इसमें तो जनम ही पड़ेगा मगर केचरी लगने को बाद में दूसरा जनम नहीं होगा अच्छा इसमें नशा भी छूड़ जाता है नानक देव जी ने कहा है बांग दतुरा नानका उतर जाय पर भाद नाम गुमारी नानका चडि रहे दिन रात यह बाद कभिर दासी ने कहिए कभिर ने कहा है नाम अमल उतरे न भाई और अमल चिंचिं चड उतरे नाम अमल दिन पड़े मेरे बहुत जी से वो मीट स्राब खाते थे, अब वो अपना आप छूट दे, आंतरिक बदलाव आ गया, अब करो 15 मिन द्यान, आंक बंद कर लो, और ये तीसर नेतर रोता शेव का, यहां मुझे देखो, आप किसी जाती के, किसी दर्म के, कोई जरूरत नहीं, मैंने तो वेस में भी खा के बने रहो हिसा ही, मगर ये क्रियात में क्यों गए, इसको देखो, तो पंद्रे मंडे ध्यान करो, नाम जब करो, मनी मन झालव से ही, मिम पंद्रे में बढ़ने कंप नहीं, मैंक송 ए 놓ा-क फंद्रे मोरी खाईं का, कि भी खार रहा दि Aside झाल झाल